Hello friends, welcome to upsc wallah foundation. So आप सभी की डिमांड पर ही हमने पॉलिटी का आपका जो चल रहा था, पॉलिटी आप कई बार पढ़ भी चुके हैं मुझसे, तो यहाँ पर हमने जो अपनी एक अप्रोच रखी है कि जब हम बेसिक की बात करेंगे तो आपको थोड़ा सा सब्जेक्ट को भी एक तरह से इंटरलिंक करना आ जाए। तो यहाँ पर पॉलिटी के साथ अब हमने शुरू किया है Geography. सो क्लास सिक्स का पॉलिटी पढ़ लिया, सेवन का Geography, एंड फिर उसके बाद मतलब क्लास वाइज हम चलते रहेंगे। सिक्स का पॉलिटी है geography, then seven, then eight, then nine, इस तरह से, है ना। तो आपका एक जो थोड़ा सा सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है वह बना रहेगा। आपने पंचायत भी पढ़ा और आपने कल की जो क्लास है वह भी देखी जिसमें कि हमने सोलर सिस्टम की बात की थी। तो इस तरीके से हम चलेंगे। आज की क्लास में हम बात करेंगे geography class two, global sorry globe and latitudes and longitudes. ठीक है, देखेंगे कि आखिर ये क्या है, कैसे आपको जो चीजें हैं, टॉपिक्स है वह कनेक्ट करना है। तो बेसिकली द अर्थ और हैबिटेट, जो Geography का क्लास सिक्स है, इसमें है आपका the earth in the solar system, latitudes and longitudes, motion of the earth, maps, major domain of the earth and our country India. ठीक है, अच्छा क्लास के बाद ना मैसेज करके बताना, मतलब क्लास जब देख लो उसके बाद मैसेज करके बताना कि जब हम ये सिक्स कंप्लीट कर लेंगे तो इस वीक में आपको ये थ्री क्लासेस मिलेंगी। ठीक है, मैप आपका इसके साथ ही कवर कर देंगे या इसके साथ मैप में बहुत कुछ है नहीं। ठीक है, देन फाइव और सिक्स। इसके बाद आपका अपकमिंग जो आपका Monday Tuesday Wednesday, okay, upcoming जो आपका वेंसडे होगा तो आप उसमें जो लाइव सेशन चाहेंगे उस लाइव सेशन में आप केवल एक इंटरेक्शन चाहेंगे या फिर आपके लिए कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराए जाए, रिवीजन कराए जाए, वो कमेंट करके आप बताइएगा। ठीक है, अच्छा देखो, कल हमारी जो बात है वह पूरी सोलर सिस्टम की हुई थी, सौर मंडल की हुई थी, और हमने सौर मंडल में बात की थी पृथ्वी की। हमने देखा था कि जब हम पूरे सोलर सिस्टम की बात करेंगे, अच्छा देखो दो बातें आपको याद रखना है। एक तो है कि क्लास के पहले कोशिश कीजिए कि आप रिविजन करें, रिविजन नहीं करेंगे तो चीज़ें जो है वह खत्म हो जाएंगी। ठीक है, रिवीजन आपको करना है। आप सभी के जो कमेंट्स है वह मैं देखती रहती हूँ, डोंट वरी, ऐसा नहीं होता है कि आपका कोई भी ऐसा स्टूडेंट जिसने कमेंट किया हो। आप सभी बच्चे जो कोई कुछ कमेंट कर रहे हैं कि नहीं मैम पॉलिटी ही कंप्लीट करा दिए, कुछ बच्चे मैम नहीं Geography भी ठीक है। तो यहाँ पर प्रॉपर जो हमें आपका रिस्पॉन्स समझ में आता है, ऐसे तो देखो कहने वाले अगर वन थाउजेंड स्टूडेंट्स हैं तो वो सब, हाँ, ज़रूरी तो नहीं कि सबकी अपनी एक ही राय बन जाए। तो मान लीजिए आधे बच्चों ने कहा या फिर आधे से ज़्यादा बच्चों ने कहा कि ठीक है मैम Geography चलने दीजिए, तो ठीक है अभी हम चलने देते हैं इसी तरीके से चीज़ों को। तो देखो रिवीजन जो है वो आपको करते रहना है और आपको नोट्स ज़रूर बनाने हैं। कल किसी बच्चे ने कमेंट किया था कि मैम जिस तरीके से पॉलिटी के नोट्स बनवाए हैं वैसे ही इसके नोट्स बनवाए। डेफिनेटली नोट्स बनवाएंगे। अभी क्या है, कल के जो आपका कल का चैप्टर वन था उसमें केवल डेफिनेशंस थी। अब उस डेफिनेशंस में ऐसे बहुत ही ज़्यादा हमें चीज़ें नहीं समझ आ रही थी कि हम उसमें बहुत नोट्स बनाएं। हाँ, सारी चीज़ों को आपको फिर भी बहुत बेसिक से समझाया, जहाँ ज़रूरत थी वहाँ पॉइंटर्स भी हमने लिखे।
तो देखो जहाँ जहाँ आपको डेफिनेशंस होंगी वहां तो आपको वही पढ़नी है, है ना, वही चीज़ों को आपको याद करना है, समझाने का काम हमारा है जो हम करते हैं। तो रिवीजन और नोट्स ये दो, दो चीज़ें आपके लिए कंपलसरी रहेंगी। क्लास में आने के पहले आपको रिवाइज करना है कल जो आपने पढ़ा था, ठीक है, और जो नेक्स्ट क्लास होगी मोशन ऑफ द अर्थ की, उसके पहले आपको ये दो चैप्टर है ये आपको पता होने चाहिए। क्लियर? तो और नोट्स आपको साथ साथ बनाते रहना है। चलो तो यहाँ पे रिवीजन मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि आपने लास्ट क्लास है, क्लास नहीं देखनी है आपको फिर से रिवीजन में, आपने जो नोट्स बनाए उसको देख लेना है। हमने कल पूरे सोलर सिस्टम की बात की थी, हमने देखा था कि जो भी सेलेस्टियल बॉडीज है वह क्या है, जो भी एक तरह से अंधेरे में, रात के अंधेरे में जो चमक रही है ना, हमने सभी खगोलीय पिंडों की बात की थी, सेलेस्टियल बॉडीज की बात की थी। सोलर सिस्टम जो है वह किसकी, सन की फैमिली एक तरह से सन से रिलेटेड है, और जो सूर्य है, जो सन है वह क्या है, मुखिया है, है ना। और यहाँ पर पूरे सोलर सिस्टम का एकमात्र ऊर्जा, ऊष्मा, हीट एंड का हीट का सोर्स है। साथ ही हमने देखा था कि एट प्लैनेट्स है, जिसमें कि हमने शुरू किया था कि मरकरी से, वीनस से, अर्थ से, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, ठीक है। तो ये सारे हमने अपने जो प्लैनेट्स है इसकी बात की थी। प्लैनेट जो है वह किस शब्द से बना है, Geography का, Geography जो वर्ड है वह किस वर्ड से लिया गया, ग्रीक वर्ड से लिया गया, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आपको दिख रही है क्या है, ये एस्टेरॉइड्स बेल्ट है। एस्टेरॉइड बेल्ट किस किस के बीच में थी, तो मार्स और जुपिटर के बीच में, है ना। ये सारी बातें हमने जानी। स्टार जो है वह क्या है, क्या इनका अपना प्रकाश होता है, ये सारी तमाम बातें हम कर चुके। और जो सूर्य है वह भी एक तारा है, ठीक है। तो ये सारी चर्चाएं हमने कल की क्लास में की। हमने बात की आकाशगंगा की, हमने बात की गैलेक्सी की, यूनिवर्स की, है ना, जिसमें मिलियन ऑफ गैलेक्सीज है, यूनिवर्स। अब आज हमारा जो सेकंड चैप्टर है वह latitude एंड Longitude. आखिर ये है क्या और ये है क्या, इसके पहले ये देख लो कि आ, आपको जो है वह इस चैप्टर में पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। तो मैं आपको कुछ बातें लिखवा देती हूँ, जैसे कि सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कि इक्वेटर क्या है, इक्वेटर क्या है, ठीक है, लिखते जाइए। Latitudes क्या है, Longitudes क्या है, इक्वेटर क्या है, Latitudes क्या है, Longitudes क्या है, heat zone of the earth की हम बात करेंगे, और साथ में इसके साथ में जो एक और चीज हमें पढ़नी जो कि इंपॉर्टेंट है वह आपका Longitude एंड Time है ना, देशांतर और समय, Longitudes एंड टाइम्स। साथ में स्टैंडर्ड टाइम भी हम पढ़ेंगे, स्टैंडर्ड टाइम्स।
Equator विषुवत रेखा, इक्वेटर क्या, विषुवत रेखा, ठीक है। Latitudes मतलब अक्षांश, Longitudes दैट मीन्स देशांतर, ठीक है, मतलब हिंदी हिंदी टर्म्स देख रहे हैं हम। और heat zone of the earth, पृथ्वी के ताप कटिबंध, पृथ्वी के ताप कटिबंध, पृथ्वी के ताप कटिबंध, है ना। अगेन हम इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, अगेन हम इसको थ्री पार्ट्स पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट है आपका टॉरिड जोन, टॉरिड जोन उष्ण कटिबंध, पूरा लिख लीजिएगा, ठीक है। टॉरिड जोन फर्स्ट उष्ण कटिबंध, सेकंड है इसमें Temperate जोन शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध, और थर्ड है इसमें फ्रिजिड जोन, ठीक है, जो एकदम फ्रीज है, फ्रिजिड, शीत कटिबंध। कौन सा कटिबंध? शीत कटिबंध, ठीक है। तो यहाँ पर हम पृथ्वी के जो तीन ताप कटिबंध है इसकी बात करेंगे। Longitude एंड टाइम, देशांतर व समय, देशांतर व समय, स्टैंडर्ड टाइम्स मानक समय, स्टैंडर्ड टाइम मानक समय, ठीक है। एक स्टूडेंट के ने कमेंट किया था, अच्छा बीच बीच में मैं बताती रहूंगी ताकि आपको ये प्रूफ मिलता रहे कि टीचर्स आपके कमेंट्स जो है वह देखते हैं। कमेंट किया था कि अभी शुरू में जो सिक्स सेवन एट उसमें बहुत कुछ पढ़ने को है नहीं, ऐसा आपको लगता है, है ना, ऐसा आपको लगता है कि बहुत कुछ पढ़ने को है नहीं, सीधा आप अभी इसके हम दो दो तीन तीन चैप्टर्स डाल दें, ठीक है, पॉसिबिलिटी है इस बात की, लेकिन चूंकि ये बेसिक के लिए स्टार्ट किया गया है, अदरवाइज तो आपको वन शॉट में भी सारी सिक्स सेवन एट दी जा सकती है, बट उसके लिए फिर आपकी जो कॉन्टिन्यूटी है, उसके लिए फिर आपका जो एक ब्रेक हो जाएगा ना, फिर आप कैसे चीज़ों को देखो, जब थोड़ा थोड़ा करके समझते हो, जब बेसिक बनाना आपको होता है फ्रेंड्स, तब को शुरुआत करो, स्टार्टिंग में छोटे छोटे स्टेप्स आप लें, आपकी पंचुअलिटी, आपकी कॉन्टिन्यूटी बन जाए, है ना, फिर उसके बाद आपको चीज़ें समझ में आने लगे, देन आप थोड़ा सा तेज चल सकते हो। तो शुरुआत में क्या है कि आपको अगर हंड्रेड मीटर की स्प्रिंट लगानी है तो शुरुआत में प्रैक्टिस करोगे या फिर सीधे दौड़ जाओगे? सक्सेस होने के जो चांस है वो बहुत कम रह सकते हैं ना, हाथ पैर को भी बन सकती है आप पे। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि शुरुआत में हम एकदम बेसिक से लेकर चल रहे हैं, तो शुरुआत में आपको एकदम हैवी डोज नहीं दिया जाएगा कि नहीं इकट्ठे आपको सात सात आठ आठ घंटे की वीडियो, ऐसे में तो ठीक है रिकॉर्ड कर दिया जाए और आपको ये सेशन आठ घंटे का प्रोवाइड कर दिया जाए, आपके लिए उतना फ्रूटफुल नहीं रहेगा। हाँ, हमें ज़रूर आसानी होगी कि हमने एक साथ जो है मैं बच्चे को प्रोवाइड कर दिया, ना उसके कंसर्न्स देखे ना कुछ, तो यहाँ पर आपके लिए ही नुकसान होगा, ठीक है। सो चलो शुरू करते हैं एक एक बातों को समझना।
अच्छा, इन सबके पहले आप Globe, बहुत बच्चों वाली बात है Globe, फिर भी बता देते हैं Globe क्या है। एक तरह से बस हम ये कह दें कि एक अर्थ का नमूना कि हमारा जो पृथ्वी है वह किस तरीके से दिखता है ना, हमारा जो पृथ्वी है वह किस तरीके से दिखता है उसको दिखाना है ना, उसका एक, एक जो इमेज है वह तैयार करना। तो यहाँ पर वही Globe है। तो Globe क्या है, एक तरीके से एक मॉडल है हमारे अर्थ का। तो Globe क्या है, एक मॉडल है, अर्थ का एक मॉडल है, ठीक है, अर्थ का एक मॉडल है, वह क्या है, Globe है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे क्या कहेंगे, ये Globe है, आप सभी ने देखा होगा Globe, ठीक है, फिजिकली लाके नहीं दिखा पाई, अभी आप इसमें देख लो। तो यहाँ पर देखो कि ये Globe मतलब हम पृथ्वी को जो है ये आगे हम सब पढ़ेंगे। आप सोचोगे कि मैम ये कितने का इसका झुकाव है, बाकी सारी चीजें पृथ्वी के बारे में जानने के लिए बहुत कुछ है। कल जब हम मोशन ऑफ the earth की बात करेंगे then हम काफी सारी चर्चा करेंगे और कुछ जानेंगे पृथ्वी के बारे में बहुत कुछ। अभी केवल इतना जानो कि ये जो है ये आपका Globe है, यानी पृथ्वी की तरह है ना, एक तरह से हमने इसका एक मॉडल बना लिया। सो ये आपका क्या हो गया, Globe हो गया, ठीक है, ये आपका Globe हो गया। लेकिन देखो अगर आपको मान लो इस Globe पर कहीं कोई जो जगह है वह खोजनी है, फॉर एग्जाम्पल अगर मान लो यहाँ पर आपको ये इंडिया का जो पोर्शन है ये दिख रहा है, तो आप क्या कहोगे कि अरे ये Globe पे उस जगह पर है, किस जगह पर है, तो इसके लिए आपको कुछ तो चाहिए। अच्छा ये बताओ कि अगर हम ये कह दें आपके पास केवल ये Globe है लेकिन आपको इसमें कोई लोकेशन फाइंड करनी है, कोई डायरेक्शन फाइंड करनी है, आपको कोई प्लेस जो है वो फाइंड करना है, तब कैसे बताओगे? कैसे बताओगे कि ये जो वाला, ये वाला जो प्लेस है वो यहाँ पर है, उसके बाजू में है, वो किसके है, वो उसके बाजू, मतलब ऐसे कुछ करके बताओगे, या फिर इसके लिए प्रॉपर आपके पास कुछ टर्म्स हैं? डेफिनेटली टर्म्स है हमारे पास, है ना। तो क्या है कि हमने कुछ टर्म्स बना लिए, हमने कुछ टर्म्स बना लिए इस Globe पर। तो हमने यहाँ पर इन जो टर्म्स है उसको हमने क्या कहा, काल्पनिक रेखाएं, काल्पनिक रेखाएं। हमने कुछ काल्पनिक जो रेखाएं हैं वह खींच ली, इमेजिनरी लाइंस, है ना। हमने क्या किया, इस पे कुछ काल्पनिक जो रेखाएं हैं वह खींच ली, इमेजिनरी जो लाइंस है वह हमने खींच ली Globe पर, ताकि हम चीजों को क्या कर सके, समझ सके, है ना, हम चीजों को समझ सके। क्लियर है? चलिए तो यहाँ पर अब इसके बाद हम चलेंगे आगे और हम चीजों को अब समझते हैं। देखो ये हो गई हमारी पृथ्वी, ठीक है, ये हो गई हमारी पृथ्वी। अब देखो ये हमारी पृथ्वी हो गई फ्रेंड्स। अब हमने क्या किया, इस पृथ्वी को बीच में से, बीच में से हमने एक ऐसा पॉइंट देखा कि जस्ट हमने उसको बीच में से क्या किया, डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाली जो आपकी लाइन है, है ना, यहाँ पर ये वाली जो आपकी लाइन होगी, जो कि इस लाइन को हम क्या कहेंगे, Equator.
इस लाइन को हम क्या कहेंगे? इक्वेटर, विषुवत रेखा, इक्वेटर, विषुवत रेखा। तो विषुवत रेखा अगर आपको इसको इक्वेटर को जो है वह डिफाइन करना हो तब आप क्या कहेंगे कि जो इक्वेटर है वह क्या है? तो बेसिकली इक्वेटर क्या है कि जिसने जो पृथ्वी है उसको दो भागों में बांट दे, एक ऐसी इमेजनरी लाइन से, कहीं पर खिंची हुई नहीं है ये लाइन कि आप सोचोगे पृथ्वी पर कहीं पर इक्वेटर जो है वह खिंचा हुआ है, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पर इक्वेटर क्या कहेंगे, जो क्या करे पृथ्वी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दे। अब देखो दो पार्ट्स कौन कौन से, तो इसका जो नॉर्दर्न पार्ट्स है, इसका जो नॉर्दर्न पार्ट है इसको हम क्या कहेंगे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव, ठीक है। और इसका जो साउदर्न पार्ट है इसको हमने क्या कह दिया, साउदर्न हेमिस्फीयर, साउदर्न हेमिस्फीयर, दक्षिणी ध्रुव। तो विषुवत रेखा, दक्षिणी ध्रुव, ठीक है, यानी वह रेखा जिसे कि जिसने कि पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड कर दिया, इस रेखा को हमने क्या कहा, इसको हमने कहा इक्वेटर, इसको हमने क्या कहा, इक्वेटर, ठीक है, या विषुवत रेखा। क्लियर हुआ इतना? अब देखो अब आगे चलते हैं, अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अब ऐसा तो नहीं कि केवल यही एक रेखा खिंची हुई है, इसके अलावा और भी रेखाएं खिंची हुई हैं, ठीक है, इसके अलावा कुछ और भी जो रेखाएं हैं वह खिंची हुई हैं, है ना। अब देखते हैं हम कि वो रेखाएं क्या है। तो देखो बच्चों, इसके समानांतर अगर हम Globe की बात करें तो इसके समानांतर यानी विषुवत रेखा के इक्वेटर के पैरेलल कुछ और रेखाएं भी इस तरीके से हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ मेन इंपॉर्टेंट चीज लिखेंगे, रफ वर्क यहाँ देख लो। देखो जब तक रफ वर्क नहीं करोगे ना तब तक तो फेयर ही नहीं आएगा। तो यहाँ पर आपने क्या किया, जिस जिस जो स्टूडेंट जितना रफ वर्क करता है ना उतना ही सीखता है। तो यहाँ पर देखो कि हमने रफ वर्क हम क्या कर रहे हैं कि एक रेखा ये खिंची हुई, बाकी इस तरीके की जो रेखाएं हैं वह और भी खिंची हुई है, ठीक है। काफी सारी रेखाएं खिंची हुई है, लेकिन इसमें कुछ लाइंस ऐसी है जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुछ लाइंस ऐसी है जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसी रेखाएं है ना जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली रेखा के पैरेलल समानांतर खिंची हुई है, वो रेखाएं क्या होंगी, मतलब अगर आप ये जो पृथ्वी है, आप यहाँ पर मैं ऐसी रेखाएं खींच रही हूं तो ये पृथ्वी के चारों तरफ जो है वह खिंची हुई है, ठीक है। और अगर ये पृथ्वी के चारों तरफ खिंची हुई है तो हमें हमें यहाँ पर इसका एक ही पार्ट समझ में आ रहा। बेसिकली अगर हम ये Globe देखें ऊपर से तो ये ऐसी खिंची हुई है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ऐसी खिंची हुई है। अब ये जो रेखा है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं Latitudes, इसको हम क्या कहते हैं, Latitudes, ठीक है, अक्षांश, Latitudes अक्षांश रेखाएं। आया समझ में? ये आपका क्या था, Latitudes था, अक्षांश रेखाएं थी। अब इसी तरीके से हम इक्वेटर को कह देते हैं जीरो डिग्री latitude. क्या कह देते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश, जीरो डिग्री latitude, ठीक है। अब देखो इसके पैरेलल कुछ और इंपॉर्टेंट लाइंस जो है वह खींची हुई है, इंपॉर्टेंट की मैं बात कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखो एक लाइन जो इंपॉर्टेंट खींची हुई है इसके नॉर्थ की तरफ, और ये जो आपका आ, यहाँ पर हम अगर डिग्री की बात करें तो ये है साढ़े तेईस डिग्री पर, ठीक है, ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पर बच्चों ये साढ़े तेईस डिग्री पर ये जो latitude है इसका एक नाम रखा गया है, ठीक है, यहाँ पर इसका एक नाम रखा गया है, इसको क्या कहा गया है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। इसको क्या कहा गया है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा, कर्क रेखा, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट जो लाइन जो साउथ में दक्षिणी तरफ 23 डिग्री पर है, मतलब साढ़े तेईस डिग्री पर है, ठीक है, ये वाला जो अक्षांश है, ये वाला जो आपका नॉर्थ, ये आपका नॉर्थ latitude था, ठीक है। तो नॉर्थ उत्तरी अक्षांश पर आप अगर आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को डिफाइन करना होगा तब आप कैसे करोगे कि 23 वन एंड हाफ डिग्री पर है ना जो latitude है, जो अक्षांश है, और वो भी कहाँ पर है? जो नॉर्दर्न में है, जो नॉर्थ में है, उसे कहेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, उसे कहेंगे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और यही जो आपका latitude है 23 वन एंड हाफ डिग्री जो है, ये आपका जो साउथ में है, ये वाला जो आपका latitude है, इसको हमने कहा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी मकर रेखा। तो मकर रेखा क्या है? विषुवत रेखा के दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री की रेखा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपका कौन सा latitude हो गया, ये आपका 23 है ना, साढ़े तेईस डिग्री जो आपका साउथ में जो ये latitude है, इसे हमने क्या कहा? Tropic of Capricorn, tropic of Capricorn, ठीक है। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट आपका सर्किल है जो कि कितने डिग्री पर है, 66 वन एंड हाफ डिग्री नॉर्थ, और इसको हम कहेंगे Arctic circle, Arctic circle, Arctic वृत्त, ठीक है, आर्कटिक सर्किल। तो आर्कटिक वृत्त कहाँ पर है? साढ़े छियासठ, sixty six one and half degree north में जो latitude है वो आपका आर्कटिक होगा, ठीक है। और फिर यहाँ पर आपका जो ये 90 डिग्री है ये आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ही है, ये आपका क्या है, उत्तरी ध्रुव ही है, ठीक है। आगे समझ में। अब यही आपका जो सर्किल है यहाँ पर भी बन रहा है। अगर हम देखेंगे साउथ में तो one and sixty six one and half degree जो latitude है इसको कहेंगे अंटार्कटिक सर्किल। ये कौन सा सर्किल है? ये अंटार्कटिक सर्किल है, अंटार्कटिक वृत्त।
अंटार्कटिक वृत्त, ठीक है। और फिर आपका ये जो 90 डिग्री ये साउदर्न हेमिस्फीयर है ही है। आ गया समझ में? तो ये इंपॉर्टेंट आपके कुछ Latitudes थे, आया समझ में? ये अक्षांश, तो अक्षांश अब देखना इसकी हम कुछ विशेषताएं देखेंगे। ये तो आप समझ गए है ना, इतना तो आप समझ गए। ये जो है ये आपका क्या है, अक्षांश है। अब देखो आगे, अक्षांश latitude. अब आगे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की हम बात करते हैं, ठीक है। तो आपका जीरो डिग्री इक्वेटर है, twenty three one and half north में आपका जो latitude है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर्क रेखा कहेंगे, और आपका sixty six one and half degree north पर जो latitude है उसको हमने आर्कटिक सर्कल कहा, फिर 90 डिग्री आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर। क्लियर हुआ इतना? अब साउथ में आ जाओ तो यहाँ पर देखो twenty three one and half degree जो साउथ latitude है उसको हमने ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न कहा, और जो आपका sixty six one and half degree जो साउथ आपका latitude है उसको हमने अंटार्कटिक सर्कल कहा, ठीक है। अब हिंदी में एक बार सुन लो कि जीरो डिग्री आपका जो है ये आपका विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांट रही है, और यहाँ पर उत्तर में उत्तरी ध्रुव है, दक्षिण में दक्षिण ध्रुव है, ठीक है। देन फिर आपका ट्वेंटी थ्री वन साढ़े तेईस डिग्री की जो रेखा है उसको कर्क रेखा कहेंगे, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश जो है उसको मकर रेखा कहेंगे, ठीक है। फिर साढ़े छियासठ जो नॉर्थ है जो आपका उत्तरी अक्षांश है उसको आर्कटिक वृत्त कहेंगे, और साढ़े छियासठ जो आपका दक्षिणी अक्षांश है उसको आर्कटिक वृत्त कहेंगे। नाइन्टी डिग्री पर आपका ये नॉर्दर्न उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव है। क्लियर हो गया इतना? इतना क्लियर हो गया आप सभी को? ये अक्षांश, ये इंपॉर्टेंट हमने अक्षांश देख लिए, ठीक है। चलिए अब चलते हैं एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझते हैं। तो हमने अब तक बात की इस वाले पॉइंट की कि ये जो है आपके, ये जो सर्कल्स आपको दिख रहे हैं ये क्या है आपके Latitudes है, ये आपके क्या है अक्षांश है, ये आपके Latitudes है, ठीक है, Latitudes है। और यहाँ पर हमने साढ़े तेईस, twenty three, one and half degree and वही हमने उसमें देख लिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसकी कुछ हम विशेषताओं की बात करें, जैसे कि मान लो आपने एक बॉल पे देखा होगा तो अगर उसके पॉइंट तक इस तरह के गोल पॉइंट्स जो है वह खींचे जाए तो आप देखेंगे कि जो बीच वाला जो सर्किल है वो सबसे ज्यादा बड़ा होगा, और जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ आएंगे, जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ आएंगे तो जो सर्किल है वह छोटा होता जाएगा। इसका मतलब क्या है कि हमेशा हर जगह जो अक्षांश है उनका जो साइज है, उनका जो आपका अक्षांश के जो सर्किल है, जो latitude है, उसको अगर आप देखें तो वो सब जगह बराबर नहीं है, है ना। क्योंकि जब ये पोल की तरफ जाते हैं, ठीक है, साउथ, साउथ पोल और नॉर्थ पोल की बात करें, उत्तरी और दक्षिण ध्रुव की बात करें, तो यहाँ पर क्या है, इनका जो आकार, इनका जो साइज है वह छोटा होता जाता है। तो एक विशेषता आप समझ गए, ठीक है। अब हम अगर इन दोनों को कंपैरिजन करें, हमने अक्षांश पढ़ लिया, देशांतर नहीं पढ़ा, ठीक है। देशांतर यानी Longitude. अब देखो देशांतर की हमें आखिर जरूरत होती क्यों है, क्या केवल अक्षांश से काम नहीं चलेगा? हो सकता है कि सेम ही latitude पर, सेम ही latitude पर तीन स्थान है, आप कैसे बताओगे कि ये कहां पर है? आप कहोगे इसके बगल में ये है, इसके बगल, ऐसे कुछ कहोगे क्या? तब आपको क्या जरूरत होती है कि कुछ जो इमेजिनरी लाइन्स है वह कुछ इस तरीके के भी हो जो एक प्रॉपर इसमें क्या करे, एक ऐसा आपको एक लोकेशन दे दे और फिर आप बता पाओ कि यहाँ पर पर्टिकुलर लोकेशन है किसी भी चीज की, ठीक है, किसी भी स्थान की। तो इसलिए हमें अक्षांश देशांतर जो रेखाएं हैं इसकी हमें जरूरत होती है। अच्छा देखो, सो यहाँ पर latitude एंड Longitude की अगर हम बात करें, टू लोकेट, लिख लो इसको, टू लोकेट पॉइंट और प्लेसेस, टू लोकेट पॉइंट और प्लेसेस ऑन द Globe. अगर हम Globe पर देखें तो आपको जो भी अगर कोई पॉइंट, कोई प्लेस को अगर पॉइंट करना है तो उसके लिए हमें इसकी जरूरत होती है, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा एक जियोग्राफिकल, जियोग्राफिकल, ज्योग्राफिकल कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, ज्योग्राफिकल कोऑर्डिनेट्स का जो काम है वह latitude और Longitude दोनों करते हैं। सो बेसिकली इससे आपको लोकेशन, इससे आपको डिस्टेंस, लोकेशन है, डिस्टेंस है, इन सभी चीज़ों के बारे में एक कोऑर्डिनेशन, एक जो जानकारी है, डायरेक्शन है, कौन किसके ईस्ट में है, वेस्ट में है, नॉर्थ में है, साउथ में है, इन सभी चीज़ों की जो जानकारी है वह मिलती है और इसी वजह से हमारे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं आपके अक्षांश, आपके देशांतर और अक्षांश, latitude एंड Longitude, ठीक है, क्लियर है। अब देखो थोड़ा सा देशांतर को समझो। तो यहाँ पर जब हम बात करेंगे Longitudes की, देशांतरों की, तो ये क्या है? नॉर्दर्न पोल, उत्तरी ध्रुव, ठीक है, नॉर्दर्न पोल, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और हम यहाँ पर साउदर्न पोल की बात करें, दक्षिणी ध्रुव। तो इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है, इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है उसको हम क्या कहेंगे? Longitudes कहेंगे, ठीक है। इसको हम जो मिलाने वाली रेखा है उसको हम क्या कहेंगे? Longitudes कहेंगे। तो याद रखना कि जो latitude है ये आपकी किस तरीके की लाइंस है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल लाइंस है, ठीक है, ये आपकी हॉरिजॉन्टल, ये आपकी हॉरिजॉन्टल लाइंस है, कहीं पर खिंची हुई है क्या? नहीं, ये इमेजिनरी लाइंस है ना, आपकी हॉरिजॉन्टल जो लाइंस है, याद रखना दैट मेजर डिस्टेंस नॉर्थ और south of the equator, that measure the distance north, north और साउथ कहाँ से, आपका जो Equator है, Equator से आपका नॉर्थ और साउथ आपका मेजर करेगा, ये डिस्टेंस बताएगा, ये आपका latitude हो गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो latitude पता है वह क्या है, एट डिग्री 4 मिनट नॉर्थ। अब आप समझ गए 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ, तो अगर मैं ये यहाँ लिख दूं तो चलेगा? नहीं ले चलेगा, क्यों? क्योंकि नॉर्थ यहाँ पर है, ऊपर है ना, तो 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेके 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ तक, ठीक है। तो ये इंडिया का पता है, अगर आपको Globe पे खोजना हो, लेकिन केवल इससे काम नहीं चलेगा, अब आपको latitude Longitude भी चाहिए। आप देखो तो Longitude का मतलब क्या है कि नॉर्दर्न पोल और साउदर्न पोल दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली जो रेखाएं हैं उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम Longitudes कहेंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये कैसी कैसी लाइन्स है, ये आपकी वर्टिकल लाइन्स है, ठीक है। तो यहाँ पर सीधा सा पता, Longitudes देशांतर आपकी खड़ी हुई लाइन है, ठीक है, एंड अक्षांश latitude आपकी पड़ी हुई लाइन है, बस खड़ी और पड़ी आप याद रख लो, हमेशा चीजें याद रह जाएंगी। सो ये आपकी वर्टिकल हो गई, ठीक है। सो ये कैसे मेजर करेगा वर्टिकल लाइंस, मतलब जो Longitude है ये क्या मेजर करेगा, ईस्ट और वेस्ट मेजर करेगा, ठीक है, ईस्ट और वेस्ट मेजर करेगा। लेकिन ये ईस्ट और वेस्ट कैसे मेजर करेगा, यहाँ पर तो आपने जीरो डिग्री latitude, जीरो डिग्री जो आपका latitude है जिसमें कि Equator कहा था, तो उससे आपने पार्ट को आसानी से डिवाइड कर दिया था। लेकिन यहाँ पर जो ये 360, 360 इस तरह की जो रेखाएं खिंची हुई हैं पूरे Globe पर, जो Longitudes हैं, यहाँ पर आप जीरो डिग्री किसको मानोगे, ये एक बहुत बड़ा विवाद था। और ऐसे में जो ब्रिटिश की अगर हम बात करें तो ब्रिटिश में जो उसकी वैधशाला है, जो उनकी लेबोरेटरी थी, वहां से एक जीरो डिग्री जो जीरो डिग्री मतलब वहां से जो शुरुआत है इसकी मानी गई Longitude की, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना कि जीरो डिग्री जो आपका Longitude है ये कहाँ से, जो ग्रीनविच इंग्लैंड में जो मेरिडियन है उसको काउंट किया जाता है। अब देखो अगर हमें Longitude में इंडिया का पता देखना हो तब Longitude पता क्या है, 68 डिग्री 7 मिनट। याद रखना कि मेरिडियन से है ना जो आपकी जीरो डिग्री में latitude होगी उससे आप ईस्ट की तरफ आएंगे तो ईस्ट, और फिर आप वेस्ट की तरफ जाएंगे तो ये आपका वेस्ट काउंट होगा, ठीक है। तो ईस्ट की तरफ आएंगे तो 180 डिग्री ईस्ट तक काउंट होगा और वेस्ट की तरफ जाएंगे तो 180 डिग्री जो लाइंस है, 180 जो लाइंस भी हैं ये आपकी वेस्ट की तरफ काउंट होगी। एक बात और, यहाँ पर भी 180 है, यहाँ पर भी 180 है, तो क्या ये 180 डिग्री वेस्ट और 180 डिग्री ईस्ट की जो लाइन है क्या ये एक ही लाइन है? हाँ, ये एक ही लाइन है, याद रखना ये जो है वो एक ही लाइन है। तो 180 डिग्री जो ईस्ट लाइन होगी और जो वेस्ट लाइन होगी वो एक ही लाइन को गिना जा रहा है, ठीक है, याद रखना, वरना आप सोचेंगे कि मैम 180 ये हो गया, 180 हो गया, आप कह रहे हैं 360, ये तो 361 हो गई जीरो डिग्री मिला के। अरे भाई 180 की लाइन दोनों जगह की सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इंडिया का पता देखें कि 68 डिग्री 7 मिनट है ना ईस्ट, कहां पर ईस्ट, आगे समझ में, और साथ ही 97 डिग्री 25, 25 मिनट ईस्ट। तो ये इंडिया का कौन सा पता हो गया, Longitude. तो जब आप इंडिया के दोनों पते को जानेंगे ये इसका अक्षांश वाला, ये latitude या Longitude, तभी जाके आप किसी पर्टिकुलर स्पेस पर पहुंच पाएंगे, किसी पर्टिकुलर पते पर पहुंच पाएंगे और आप उसका जो लोकेशन, जो डायरेक्शन है उसको फाइंड कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये जो पॉइंट्स है Longitude और latitude की अगर हम बात करें, ये जो इमेजिनरी लाइन्स है ये क्या है बच्चों, किसी भी प्लेस को पॉइंट करने के लिए Globe पर, और ये ज्योग्राफिकल कोऑर्डिनेशन, लोकेशन, डिस्टेंस और डायरेक्शन के बीच में एक सामंजस्य जो है वह बैठाती है। समझ में आया latitude and Longitude? चलो अब हम आगे चलते हैं, क्लियर है? चलो अब एक पॉइंट और समझो। अच्छा ये बताओ, मैंने आपको सौर मंडल की जब बात हुई थी तब हमने देखा था कि अपने अपना जो ऑर्बिट है, है ना, सूर्य के चारों तरफ जो ऑर्बिट है, यहाँ पर पृथ्वी चक्कर लगाती रहती है, ठीक है। ये आपका ये क्या है, ये अर्थ था, और यहाँ पर जो पृथ्वी है चारों तरफ चक्कर लगाती रहती है। पृथ्वी क्या एक प्लेनेट है, ग्रह है, ठीक है। तो यहाँ पर आगे हम देखेंगे फ्रेंड्स कि जब वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाएगी तो कभी उसकी स्थिति, मान लो ये चार पॉइंट है, कभी कोई पार्ट होगा जो सूर्य के सामने आएगा, कभी कोई पार्ट है जो सूर्य के सामने आएगा, और ऐसे में हम देखेंगे कि यहाँ पर जो सनलाइट और जो हीट है उसका प्रोग्राम चेंज होता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर पृथ्वी को मिलने वाला जो ताप है, पृथ्वी को मिलने वाली जो ऊष्मा है, जो हीट है, जो लाइट है, वो सेम नहीं होगी, है ना, वो चेंज होती रहेगी, ठीक है, समझे। अब देखो कुछ बातों को सुनो। तो यहाँ पर मान लीजिए ये आपका सूर्य हो गया पूरा, ठीक है, ये आपका सूर्य हो गया। अब देखो क्या होगा कि सूर्य का वह हिस्सा, सूर्य मतलब पृथ्वी का वह हिस्सा जिसमें सूर्य की जो रोशनी है, ठीक है, जो अगर हम सन हीट एंड लाइट की बात करें, ये एकदम सीधी मिले, ये एकदम कैसी मिले, एकदम सीधी मिले। तो जब आप सीधी किरणों की बात करेंगे, जैसे कि आपने देखा होगा कि एक जो लेंस होता है उससे अगर आप सूर्य की रोशनी में करें तो उससे कागज जल जाता है, बशर्ते उस आप एक फोकस बना ले, है ना। तो अगर मान लीजिए कोई लाइट है जो हीट है, ठीक है, तो इस तरह की जो रेज है जब ये स्ट्रेट होंगी, जब इनका फोकस होगा एक ही जगह पर, तब क्या होगा, तब ये ज्यादा हीट देंगी, ज्यादा लाइट देंगी, देंगी ना। अब मान लो कि इसके बाद का, ठीक है, कुछ हिस्सा ऐसा है जहां पर सूर्य की जो किरणें वह थोड़ी सी कैसी जा रही है, तिरछी जा रही है, कैसी जा रही है, तिरछी जा रही है। तो आप देखो, मान लीजिए आपने टार्च से जो है वह रोशनी की, तो यहाँ पर एक जगह है कि आप एकदम सीधी लाइट मार रहे हो और दूसरी जगह है कि आप कहीं और उसका फोकस बना रहे हैं। तो आप देखोगे कि जब आप उसको थोड़ा सा टेढ़ा कर देंगे, टिल्ट कर देंगे, तो वहां पर जो प्रकाश है वह कम हो जाएगा, जो लाइट है, जो हीट है वह कम हो जाएगी, ठीक है। अब इसी के आधार पर हमने क्या किया है कि जो हमारी ये पृथ्वी है इसको जो हीट मिल रही है, जो लाइट मिल रही है, उसके आधार पर हमने इसके कुछ पार्ट को डिवाइड कर दिया है ना। जैसे कि हमने कहा, जैसे कि हमने कहा कि जो आपका पहले इसको समझ लो, अलग से भी बनवा देती हूँ, ठीक है, इसका डायग्राम कि जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ट्रॉपिक, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, है ना, कर्क रेखा और मकर रेखा। अब अगर आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पूछूं या कैप्रिकॉर्न बोलूं, आपको तुरंत ये क्लिक हो जाना चाहिए कि ये 20 डिग्री नौ, अ, 23, अ, की अगर हम बात करें तो 23 वन एंड हाफ डिग्री नॉर्थ की बात हो रही है, साउथ की बात हो रही है, क्या? तो यहाँ पर देखो ये पार्ट ऐसा है जहां पर सूर्य की किरणें जो है वह क्या होंगी, एक तरह से वर्ष भर, है ना, सूर्य की किरणें जो है याद रखना कि यहाँ पर वर्ष भर क्या होंगी, सूर्य एक मतलब वर्ष में एक बार दोपहर में ठीक सिर के ऊपर होता है, मतलब यहाँ पर जो सूर्य की किरणें हैं वह कैसी होंगी, एक बार सूर्य मतलब सभी जो Latitudes यहाँ पर होंगे, सभी जो अक्षांश होंगे उस पर सूर्य की किरणें एक बार जो है वह सीधी पड़ेगी और ऐसे में यहाँ पर बहुत ज्यादा जो हीट है, बहुत ज्यादा जो ऊष्मा है वह प्राप्त होगी, ठीक है। तो याद रखना कि ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो एरिया है उसको बहुत ज्यादा ऊष्मा मिलेगी, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे बना देंगे यहाँ, वरना आप यहीं सारा मिक्स कर लोगे। तो यहाँ सबसे ज्यादा हीट मिलेगी क्योंकि सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही है, और बाकी देखो इसके बाद सूर्य की किरणें कभी भी सीधी नहीं पड़ रही है, मतलब 23 के बाद हम अगर कहें, इसके बाद जो आर्कटिक वृत्त तक का जो समय, जो, जो जगह है यहाँ पर सूर्य की किरणें तिरछी आ रही है, इसलिए यहाँ पर उतनी ज्यादा हीट, उतनी ज्यादा जो लाइट है वह नहीं मिलती कंपेरिजन इधर। तो इस, इस, इस कटिबंध को हमने क्या बोल दिया, इसको हमने बोल दिया, ये वाला जो आपका पार्ट था उसको हमने बोल दिया उष्ण कटिबंध, ठीक है। हमने इसको क्या बोल दिया, उष्ण कटिबंध बोल दिया, याद रखना आप सभी। अब देखो कि इसके बाद टॉरिड जोन है ना, फिर इसके बाद जहां पर कम ऊष्मा मिली, कम लाइट मिली, सूर्य की किरणें चूंकि तिरछी हो चुकी थी, तो यहाँ पर हमने उसको कहा शीतोष्ण कटिबंध, Temperate zones, Temperate zones. तो ये कौन कौन सा होगा, साउथ और नॉर्थ दोनों में होगा, 23 वन एंड हाफ साउथ से लेके 66 वन एंड हाफ डिग्री तक, ठीक है। और यहाँ पर सेम वही, तो इन दोनों को हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे Temperate zones यानी शीतोष्ण कटिबंध। अब इसके बाद क्या, इसके बाद देखो कि अगर हम पोलर एरिया की बात करेंगे, ध्रुवीय क्षेत्र की बात करेंगे, तो यहाँ पर सूर्य की किरणें कभी ऊपर ही नहीं आती, इसके क्षितिज के कभी ऊपर ही नहीं आती, और इस वजह से यहाँ पर एक फ्रिजिड जोन जो है बहुत ज्यादा जो एक कोल्ड जो शीत कटिबंध है वह बन जाता है, तो इसे कहेंगे फ्रिजिड जोन, शीत कटिबंध, ठीक है। तो आपका टॉरिड, टेम्परेट एंड आपका फ्रिजिड जोन, ठीक है, उष्ण, शीतोष्ण एंड शीत कटिबंध, क्लियर। तो ये हमने कटिबंध कैसे बांटे थे, तो जो पृथ्वी के किसी एक भाग को जो ऊष्मा मिल रही थी, जो सन, अ, लाइट मिल रही थी, जो टेम्परेचर मिल रहा था, उसके आधार पर हमने इसको डिवाइड किया, ठीक है। आओ हम इसका मैप देखते हैं। देखो आ रहा समझ में? तो यहाँ पर ये आपका कौन सा हो गया, टॉरिड जोन हो गया, है ना। ये आपका क्या हो गया, उष्णकटिबंध हो गया, टॉरिड जोन, उष्णकटिबंध, ठीक है। इसकी क्या विशेषता होगी, उष्णकटिबंध किसे कहेंगे हम? सारी चीजों को देखो याद करते जाना। उष्णकटिबंध हम किसे कह रहे हैं? 23 डिग्री, मतलब 23 degree 30 minute north and 23 degree 30 minute south, है ना। इसके बीच का जो ये पोर्शन है जहां पर सन रेज जो है वे एकदम सीधी पड़ रही है, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स मैं आपको लिखवा देती हूँ। तो जो आपका टॉरिड जोन है वह क्या होगा? The mid day sun is exactly, the mid day sun is exactly overhead at lead, overhead at lead once a year, once a year on all latitude, on all latitudes, ठीक है। कर्क और मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार, सूर्य वर्ष में एक बार ठीक ऊपर होता है। सूर्य वर्ष में एक बार सभी अक्षांशों पर, सभी अक्षांशों पर ठीक ऊपर होता है, सर के ठीक ऊपर होता है। और अगर ठीक ऊपर होगा, फोकस ज्यादा बनेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर जो इसे ऊष्मा मिलेगी वो ज्यादा मिलेगी, है ना। क्लियर है? तो इस जोन को हम क्या कह रहे हैं, इस जोन को हम कह रहे हैं उष्णकटिबंध। हिंदी इंग्लिश दोनों में देख लेना, ठीक है। उष्णकटिबंध कह रहे हैं, टॉरिड जोन कह रहे हैं। अब आगे चलते हैं और सेकंड की बात करते हैं। देखो सेकंड में क्या है कि यहाँ पर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बाद और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बाद, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बाद और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बाद कोई भी latitude ऐसा नहीं होता जहां पर सूर्य की किरणें ठीक सीधी हो, ठीक है, ठीक सीधी हो, ऐसा इसके बाद कोई भी latitude नहीं है। मैं यहाँ पे दो तीन स्टार लगा देती हूँ, है ना, क्यों मन कर रहा है मेरा, नहीं, यूपीएससी ने पूछा था, ठीक है, याद रखना, जहां पे भी स्टार लगाती हूँ यूपीएससी ने पूछा था, इसलिए लिखवा भी रही हूँ। तो याद रखेंगे आप कि यहाँ पर किसी भी अक्षांश पर the mid day sun never shine overhead on any latitude beyond Tropic of Cancer and Capricorn. तो यहाँ पर दोनों के लिए सेम ही होगा कि Temperate जोन जो है वह क्या होगा, the mid day sun, दोपहर का अगर हम सूर्य की बात करें, never shine overhead on any, overhead on any latitude, any latitude beyond the, beyond the Tropic of Cancer and Capricorn. समझ जाओगे ना, Tropic of Cancer and Capricorn, मतलब कर्क और मकर रेखा के बाद हम देखेंगे कि यहाँ पर दोपहर का सूर्य कभी भी ठीक ऊपर नहीं होता। दोपहर का जो सूर्य है कभी भी ठीक ऊपर नहीं होता, इसलिए इसे कम ऊष्मा कम प्रकाश प्राप्त होगा। तो यहाँ पर इस जोन को हमने क्या कहा, दोनों तरफ है ये जोन, याद रखना केवल साउथ में नहीं है ना, नॉर्थ में भी। तो यहाँ पर इस जोन को हमने क्या कह दिया, शीतोष्ण कटिबंध। इसको हमने क्या कह दिया, शीतोष्ण कटिबंध, Temperate जोन, शीतोष्ण कटिबंध, Temperate जोन। ठीक है, क्लियर है। अब एक और हमारा कटिबंध बच, बच गया, जैसे कि हम देखते हैं कि ये आपका अंटार्कटिक सर्किल है और यहाँ पर 66 डिग्री 30 मिनट पर, या तो वन एंड हाफ लिख लो या 30 मिनट लिख लो, ये आगे मैं बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये आर्कटिक सर्किल हो गया। तो आर्कटिक और अंटार्कटिक सर्किल के बाद याद रखना कि यहाँ पर जो सूर्य है, sun does not rise much above the horizon. यहाँ पर अगर हम सन की बात करें तो कभी भी यहाँ पर जो सूर्य की किरणें क्षितिज के ऊपर नहीं आती हैं और इसलिए यहाँ पर शीत जोन बन जाता है, ठीक है, शीत कटिबंध, शीत जोन नहीं शीत कटिबंध। तो यहाँ पर क्या होगा, ये आपका फ्रिजिड जोन होगा, ये जमे हुए हैं, ये जमे हुए हैं, है ना। तो ये आपके सारे क्या हो गए, Temperate जोन हो गए। समझ में आया? The sun does not rise much above, को लिख देती हूँ यहाँ पर, the sun does not rise much above the horizon, ठीक है। कभी भी यहाँ पर क्षितिज के ऊपर जो सूर्य है वह नहीं आएगा। आगे समझ में? तो ये थे आपके कटिबंध। अभी तक हमने देशांतर की जो चर्चा है वह थोड़ा सा ठीक से नहीं की। देशांतर की चर्चा हमें और करनी है क्योंकि उसके साथ हमें फिर जो टाइम जोन है उसको भी सीखना है। ये क्लियर हुआ? साइड हो रही हो तो देखो, अगर आप ये सोचोगे ना कि आप केवल नोट्स को देखकर चीज़ों को सीख जाओगे तो आपको याद ही नहीं आएगा कि कहाँ के लिए कौन सी चीज़ लिखी है और क्यों लिखी है। तो जब आपके ये नोट्स तभी काम के हैं फ्रेंड्स जब आप क्लास को सीरियसली देखोगे, ठीक है। चलो, तो हमने यहाँ पर किस किस की बात कर ली, हमने मेन जो इम्पोर्टेंट आपके latitude है ये भी देखा, latitude क्या है ये भी समझा, है ना। और अगर हम Longitude और latitude की बात करें, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, क्या ये फिगर्स होते हैं, इसको भी देखा। इंडिया का अगर हम देखें लोकेशन तो वह क्या है और जो Globe है वह क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या क्या देख लिया अभी तक, Equator की बात कर ली, अक्षांश क्या होते हैं, देशांतर की चर्चा वैसे हो चुकी है बट थोड़ी सी चर्चा और बची है। Heat zones of the earth, heat zones of the earth, ये भी हमने बात कर लिया, ठीक है। और हमने torrid zone, temperate zone and हमने फ्रिजिड जोन की भी बात कर ली, सबको हमने मैप से समझा। और अब हम देखते हैं देशांतर व समय, लेकिन उसके पहले थोड़ी सी और हम बात करेंगे देशांतर के बारे में, थोड़ी सी और हम बात करेंगे किसके बारे में, देशांतर के बारे में, ठीक है। चलिए Longitude, तो यहाँ पर ये यहाँ पर आपका क्या था, जीरो डिग्री जो latitude था, अक्षांश था, ठीक है, इसको हमने क्या कहा था, Equator. और Equator के समानांतर पैरेलल जो भी राउंड ऐसे बने हुए थे उन सभी को हमने अक्षांश कहा। बचा हमने नॉर्दर्न latitude, साउथ latitude. लेकिन अब जब हम Longitudes की बात करेंगे तो आपका जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है और आपका जो साउदर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, तो यहाँ पर इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा है, ठीक है, इसको हमने क्या कहा, देशांतर कहा। तो देशांतर वर्टिकल है या हॉरिजॉन्टल, बता चुकी हूँ, है ना। तो यहाँ पर देखो और भी इस तरह की जो रेखाएं हैं उससे हमारा एक इमेजनरी लाइन्स है, है ना, पूरे Globe को हमने ढक दिया, पूरे Globe को हमने इससे क्या किया, ढक दिया। और इन लाइंस की अगर हम संख्या की बात करें, नंबर्स की बात करें, तो ये कितना है, 360 डिग्री। लेकिन जब हमने कहा कि 360 है तो ये 360 में जीरो कहाँ से शुरू होगा, मेन पंगा इस बात का था, ठीक है, कि अगर हम ये कहें कि उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव को जोड़ने वाली जो रेखा है, डेफिनेटली हमने उसको देशांतर कह दिया। और या, अच्छा एक बात और याद रखो कि यहाँ पर ये जो है ना वो सेमी सर्कल्स है, वो सेमी सर्कल्स है। जैसे एक डिफरेंस जो latitude एंड Longitude में है इसको भी देख लो, एक डिफरेंस। तो हमने अक्षांश यानी Latitudes की जब बात की थी तो Latitudes क्या थे, ये इस तरह के विषुवत रेखा के जो सर्कल थे, मतलब ये कंप्लीट सर्कल थे। और जब हमने latitude की बात की तो ये टूटे हुए सर्कल्स है, है ना, तो हमने इसको सेमी सर्कल कहा। ये क्या है, ये अर्धवृत्त है, ये सेमी सर्कल है, क्योंकि ये ऐसी ही तो रेखा है, पृथ्वी चूंकि गोल है तो हम आधी लाइन कहीं से भी खींचेंगे तो वो जो है वो हाफ हो जाएगी, है ना, वो जो है उसको हम क्या कहेंगे, सेमी सर्कल कहेंगे, हाफ सर्कल कहेंगे। क्लियर है?
तो यहाँ पर जो मेन प्रॉब्लम थी, अच्छा एक डिफरेंस को याद रखना, मेन प्रॉब्लम थी कि आखिर हम जीरो डिग्री जो है वह किसको माने, जीरो डिग्री जो है वह किसको माने। तो याद रखना कि हमने ग्रीनविच, ग्रीनविच, ठीक है, ग्रीनविच को हमने प्रधान जो अपना जीरो डिग्री Longitude है यह माना। जीरो डिग्री जो Longitude है, जीरो डिग्री जो देशांतर रेखा या प्रधान याम्योत्तर रेखा भी इसको हिंदी में कहा जाता है, यूपीएससी ने ही लिखा था, प्रधान याम्योत्तर वर्ड आएगा, देशांतर याम्योत्तर वर्ड भी लिखा होता है, प्रधान याम्योत्तर रेखा, ठीक है। तो ये क्या है, ये जीरो डिग्री आपका जो ग्रीनविच लाइन है उसी को prime meridian, prime meridian zero degree जो आपका होगा, जैसे कि हमने मान लीजिए इसे मान लिया, ये आपका जीरो डिग्री होगा और ये जीरो डिग्री आपका क्या है, ग्रीनविच से जो रेखा गुजरी है, जो कि क्या है, ब्रिटिश की, यहाँ पर ब्रिटिश वैधशाला है, यहाँ से गिनती शुरू हुई और इस जीरो डिग्री के बाद, इस जीरो डिग्री के बाद क्या हुआ, इस जीरो डिग्री के मान लीजिए ये जीरो डिग्री हम मानते हैं, ठीक है, तो इसके ईस्ट में ईस्ट Latitude और वेस्ट में वेस्ट Latitude. तो यहाँ पर हमने देखा, एक बात इसे समझो कि हमने कहा कि यहाँ पर ये 360 डिग्री है, ठीक है, क्या है ये 360 डिग्री है। अब देखो हमने इसको कैसे समझना है कि 360 डिग्री मान ली, और आपको पता है कि एक दिन में जो पृथ्वी है वह पूरी घूम जाती है अपने एक्सिस पर, अपने अर्थ पर, और ऐसे में ये जो 360 वाला कॉन्सेप्ट है ये आपका क्या कहता है, इसको समझ लो। 360 डिग्री है और आपके पास 24 आवर है, ठीक है, 360 डिग्री एंड 24 आवर। तब अगर हमें वन आवर का निकालना हो तो वन आवर में कितने डिग्री घूमेगी, 15 डिग्री। वन आवर में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट, ठीक है, 60 मिनट। और अगर हमें एक मिनट का निकालना हो तब, अगर हमें एक मिनट का निकालना हो तब तो 4 डिग्री, है ना। तो इस तरीके से जो टाइम है वह निकाला जाता है। अब ये मत पूछना किसका टाइम, टाइम निकालने के लिए आपको कभी नहीं दिया जाएगा, आपको बस यही दिया जाएगा, ठीक है, यहीं पर आपको बताया जाएगा, यही यही बस सीखना है, इससे ज़्यादा नहीं सीखना कि आप सोचो कि आपको हर एक जगह का जो टाइम है वह निकालना है। तो अगर हम प्राइम मेरिडियन की बात करें, प्राइम मेरिडियन की बात करें जो आपकी प्रधान एक तरह से देशांतर रेखा जो जीरो डिग्री है, जो ग्रीनविच से निकली हुई है, ये जो रेखा है इसके पूर्व में है ना, हम क्या कहेंगे, पूर्वी देशांतर। तो इंडिया कहाँ पर है, पूर्वी देशांतर मतलब ईस्ट Longitude है ना, ईस्ट Longitude, याद रखना इस बात का। तो यहाँ पर इसको हमने कैसे निकाला कि टोटल जो है वह कितनी लाइन्स है, 360 है, और ये कैसे, ये सेमी सर्कल्स है, ये सेमी सर्कल्स है। और ये अच्छा एक बात और सुनो, कि यहाँ पर हमने देखा था कि जो आपके latitudes थे, latitudes हमेशा ऐसे खिंच रहे हैं और वो कभी आपस में मिल नहीं रहे क्योंकि वो गोल सर्कल है, है ना। तो latitudes याद रखना कि ये जो है आपस में मिल नहीं रहे, इनका ये मिक्स नहीं हो रहे, बट latitude क्या है कि ये अर्धवृत्त है और यहाँ पर जिस तरीके से आप ये ध्रुवों की तरफ जाएंगे, है ना, नॉर्थ या साउथ किसी भी तरफ आप जाएंगे तो इनके बीच की दूरी जो है वह कम होने लगती है। अब देखो आप पॉइंट को मिला के दूरियां इस तरीके से लाइन खींचोगे तो यहाँ पर जो दूरी है वह कम हो जाएगी, तो सबसे ज्यादा इनके बीच की जो दूरी है वह कहाँ पर होगी, बीच में होगी, जहां पर आपका इक्वेटर है, ठीक है। और ध्रुवों पर जाकर तो ये आपस में सारी रेखाएं जो है, सारे जो latitudes हैं वह आपस में मिल जाते हैं। लेकिन इसका एक डिफरेंस जो latitude से है कि ये आपस में कभी नहीं मिलते, हाँ Longitude मिल जाते। कभी गलती से latitude Longitude बोल दिया तो समझ लेना उस बात को, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। तो यहाँ पर हमने देखा कि जो आपके Longitudes है ये ध्रुवों पर जाकर, ये पोल्स पर जाकर आपस में क्या हो जाते हैं, मिल जाते हैं, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है इतना? चलो अब एक बार हम टाइम की और बात कर लेते हैं, Longitude एंड Time. देखो अगर किसी जगह का आपको टाइम निकालना हो तो टाइम वैसे ही निकलता है कि आपको ये पता चल जाए कि कोई भी जो स्थान है वह कहाँ पर है। इस जीरो डिग्री जो आपका प्राइम मेरिडियन जो लाइन है, है ना, इस ग्रीनविच के कहाँ पर है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमें इंडिया का टाइम निकालना है, अगर आपको इससे इंडिया का डिस्टेंस पता है, एक इस रेखा से आपको ये पता है कि इंडिया का जो डिस्टेंस है वह कितने डिग्री का है, तब आप डिग्री से यहाँ पर टाइम जो है वह आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से आप जो टाइम है वह बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। अब देखो कैसे, तो यहाँ पर हमने देखा कि 360 है ना, यहाँ पर हमने क्या बात की कि 360 डिग्री जो है वह टोटल है और 24 आवर, और इसके बाद हमने क्या निकाला कि अगर हम एक मिनट की बात करें तो एक मिनट में कितना थ्री सिक्सटी, फिर से देख लो एक बार, 360 डिग्री 24 आवर में, और इस तरीके से वन आवर में कितने डिग्री, 15 डिग्री, ठीक है, 15 डिग्री। तो यहाँ पे 60 मिनट हो रहे हैं, तो अगर हम वन मिनट से इसको डिवाइड कर देंगे तो लगभग 4 डिग्री जो पृथ्वी है वह घूमेगी एक मिनट में, और उसी हिसाब से हम निकालेंगे। साथ ही देखो कि अगर आपको ईस्ट की तरफ जाना है, आपको पता है कि जो पृथ्वी है वह कैसे घूम रही है, west to east, west to east है ना, पृथ्वी जो है वह कैसे घूम रही है, वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है। और ऐसे में अगर आप ईस्ट की तरफ जाएंगे तो आपका जो टाइम है वह बढ़ जाएगा, है ना। मान लीजिए आप ईस्ट में 15 डिग्री जा रहे हैं, अगर आप 15 डिग्री जा रहे हैं तो वहां पे एक घंटा ज्यादा होगा, है ना। और अगर आप 15 डिग्री वेस्ट जा रहे हैं तो उसमें एक घंटा आप कम कर ले। तो इस तरीके से जो टाइम है वह निकाला जाता है। और ऐसे ही हम देखते हैं कि इंडिया का जो टाइम है, ठीक है, इंडिया के अगर हम टाइम की बात करें कि ग्रीनविच से जो टाइम है ये कितना आगे है, तो आपको याद होना चाहिए फाइव आवर थर्टी मिनट।
फाइव आवर थर्टी मिनट का जो टाइम है ये इंडिया का ज्यादा है ग्रीनविच से, ठीक है। अगर मान लीजिए लंदन में जो है वह दोपहर के दो बज रहे होंगे तो उसी टाइम इंडिया का जो समय है वह क्या होगा, ये होगा सेवन थर्टी, इवनिंग का सेवन थर्टी, ठीक है, क्लियर। अब देखो एक और आपको समझना है, स्टैंडर्ड टाइम क्या होता है। स्टैंडर्ड टाइम क्या होता है, देखो मैंने आपको ना ये सारी चीजें इसमें रहेंगी, आप इसको पढ़ लीजिएगा क्योंकि डेफिनेशन उन चीज़ों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। नोट्स हमने बना लिए और चीज़ों को हमने समझ लिया, ठीक है। क्वेश्चन हम बाद में कर लेंगे। अब देखो स्टैंडर्ड टाइम की ज़रूरत हमें क्यों होती है, ये जो मानक समय है ये क्या कहलाता है, मानक समय। एक तो होता है देखो लोकल टाइम, लोकल टाइम स्थानीय समय, किसी भी स्थान का जो समय है, है ना, वो स्थानीय समय। स्थानीय समय क्या, क्या, क्या कहला, क्या कहता है कि जब यहाँ पर सूर्य जो है वो आसमान में सबसे ऊपर होगा, सबसे, ठीक है, सबसे हाइट पर होगा और उसके उसमें सूर्य की किरणें जो है सीधी पड़ रही होंगी, तब यहाँ पर दोपहर के बारह बजेंगे। ये उस जगह का लोकल टाइम होता है। लेकिन अब देखो अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारा लगभग थर्टी डिग्री के आसपास जो एक विस्तार है, है ना, थर्टी डिग्री जो आपको latitude Longitude का डिफरेंस देखने को मिलता है। ऐसे में अगर हम गुजरात की बात करें और अरुणाचल प्रदेश की बात करें, इन दोनों के बीच में लगभग दो घंटे का अंतर है। मान लीजिए सूर्य जो है वह अरुणाचल प्रदेश में सुबह चार बजे दिखेगा और गुजरात में छह बजे दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में इतना ज्यादा डिफरेंस है, तब ऐसे में आप कैसे ये कह सकते हो कि जो बारह बजेंगे, अगर ये डिबेट का इशू है कि क्या भारत में एक से ज्यादा स्टैंडर्ड टाइम होने चाहिए, अगर मान लीजिए रेलवे स्टेशन है ना, सारी जो रेल रेलवे नेटवर्क है वह आपस में कनेक्टेड है, अब आपको एक टाइम चाहिए, आपको पता है कि बारह बजे ट्रेन आएगी, पर वहां के हिसाब से तो एक बज रहा था, वहां पे आपकी ट्रेन तो गई। तब ऐसे में बच्चों जरूरत महसूस हुई कि सारी चीजें जो है वह इंटीग्रेटेड टाइम से चले। ऑफिस टाइम ग्यारह बजे है तो वो ऑफिस टाइम ग्यारह से सात जो है वह सभी जगह पर है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया, इसके लिए हमने एक बीच की रेखा चुनी और यहाँ पर यहाँ से हमने अपना मानक समय लिया, वो था आपका बयासी डिग्री तीस मिनट या साढ़े बाई, एटी टू है ना, साढ़े बयासी डिग्री, हाँ यही सही होगा, साढ़े बयासी डिग्री। और क्या है आपका पश्चिम या पूर्वी देशांतर, ईस्ट आपका जो ईस्टर्न आपका जो Longitude है, ठीक है। तो यहाँ पर इससे हमने जो अपना जो समय है स्टैंडर्ड टाइम है वह माना, और यहाँ पर जब बारह बजेंगे, इसके यहाँ पर जब सूर्य सबसे ऊपर होगा बारह बजेंगे, तो पूरे देश की जो घड़ियां है वह बारह बजाएंगे, ठीक है। और इसी को हमने I S T कहा, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ठीक है। इसको हमने I S T कहा, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहा, भारतीय मानक समय कहा। तो ये याद रखना कि ये हमने जो लाइन है वह कहाँ से ली है, बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट Longitude, ठीक है। और लोकल टाइम क्या है, this meridian is taken as the standard time for the whole country, it is known as the Indian standard time. तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ का जो लोकल टाइम है वो वही हमने पूरे देश की जो घड़ियां है वह इसी लाइन के अकॉर्डिंगली मिला दी।
ठीक है, क्लियर हुआ इतना? क्लियर हो गया इतना? अब आगे देखो, तो हमने कल सोलर सिस्टम की बात की थी, आज हमने Latitudes Longitudes देखा। देखो ये रिवीजन क्लास में और ये टेस्ट जब होगा तब मैं इसके आपके जो एमसीक्यूज है मैं कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है, रिवीजन क्लास में कंप्लीट कराऊंगी। तो हमने विषुवत रेखा, अक्षांश, ये सारी चीजें याद रखना, अपग्रेड करते हुए हमें आगे भी पढ़नी है। ये इन सभी चीजों को हमें नाइन में भी पढ़ना है। क्लास नाइन का जो फर्स्ट चैप्टर होगा उसमें हमें ये सारी चीजों को पढ़ना है और उसमें इन सभी चीजों को हम इंडिया के परिप्रेक्ष्य में पढ़ेंगे, भारत के संदर्भ में पढ़ेंगे, ठीक है। हीट जोन की हमने बात की, Latitude एंड टाइम्स की बात की, स्टैंडर्ड टाइम की बात की, और इन सभी चीजों को हम आगे भी पढ़ेंगे। Globe क्या है ये भी हमने देख लिया, Longitude Latitude की भी बात कर ली, इंपॉर्टेंट हीट जोन में हमने आ, सारी चीजों को देखा, ठीक है। इंपॉर्टेंट Latitude में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आपका Arctic circle, tropic of Capricorn, Antarctic circle, ये सारी चीजें हमने देख ली। अब आपको यहाँ पर मैंने ये जो देखो, अगर आप बुक से नहीं पढ़ेंगे तब काम नहीं चलेगा, आपको बुक रीडिंग करनी ही करनी है, ठीक है। चीजों को आपको याद करना है, समझा मैंने दिया, याद करने का काम आपका, नोट्स बनाने का काम आपका, रिविजन करने का काम आपका, खुद ही आप, अगर आपको जॉब लगेगी तो आप ही को लगेगी, है ना, मुझे नहीं दे दोगे आप। तो यहाँ पर आपको कोशिश करनी है सेल्फ स्टडी जितनी कर सको उतनी करो। अच्छी क्लास भी मिल जाए लेकिन आपने उस पर वर्क नहीं किया, आपके वो काम नहीं आएगी, ठीक है। आपको थोड़ा सा औसत क्लास मिल जाए किसी भी टीचर की, लेकिन आपने खुद से जो सेल्फ स्टडी है वह की है, तब डेफिनेटली आपको जो चीजें हैं वह क्लिक होंगी। तो आपको बच्चों पढ़ना है, ठीक है। चलो थोड़ा सा कुछ बातें बता देती हूँ, जैसे कि हम इक्वेटर की बात करें, आओ इसकी थोड़ी सी रीडिंग भी करते हैं बच्चों, ठीक है, रीडिंग भी करते हैं, खुद से कभी कभी कर नहीं पाते आप सभी। सो इक्वेटर विषुवत रेखा क्या है, अब हम इसको पारिभाषिक थोड़ा सा वर्ड्स में पढ़ लें। इक्वेटर क्या है, is an imaginary circular line, circular line locate place on the earth, all parallel circle from the equator up to the pole and called parallel of the latitude, and latitudes are measure in degree, है ना, तो डिग्री में इसको मेजर किया जाता है। तो इक्वेटर के बाद जो भी आपके पोल तक जो इस तरह के सर्किल है, जो सर्कुलर लाइंस है, उनको हमने इक्वेटर कहा है ना, तो विश्व सॉरी उनको हमने Latitude कहा। तो इक्वेटर क्या है आपका, जीरो डिग्री Latitude, जीरो डिग्री जो Latitude है ये आपका विषुवत रेखा है, ये आपका इक्वेटर है, ठीक है। So the equator represent the zero degree latitude since the distance from the equator of either of the pole is one fourth of a circle round in the earth. It will measure one fourth of 360 degree, ठीक है, मतलब 90 डिग्री। तो यहाँ पर यही 90 डिग्री आपका नॉर्थ पोल है, 90 डिग्री आपका साउथ की तरफ साउथ पोल है। All parallel north of the equator are called north latitude, ये मैंने आपको बता दिया है ना कि जो भी पैरेलल आपका इक्वेटर के नॉर्थ में है उसको आप क्या कहोगे, नॉर्थ Latitudes. और similarly all parallel south of the equator are called south latitude. ठीक है, तो यहाँ पर याद रखना है the value of each latitude is indicate by the letter N और एस। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था और यहाँ पर यूपीएससी जानते हो बस नॉर्थ का पूछा, नॉर्थ का पूछा और उसमें साउथ लिख दिया था, बस इतनी मिस्टेक थी। तो यूपीएससी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पैरेलल्स की भी हमने बात कर ली कि tropic of Capricorn 23 degree 30 minute in the northern hemisphere, इसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहेंगे यानी कर्क रेखा। ठीक है, और यही रेखा जब दक्षिण में खींची जाएगी साउदर्न हेमिस्फीयर में तब हम इसको कैप्रिकॉर्न कहेंगे यानी मकर रेखा। ठीक है, और अंटार्कटिक सॉरी आर्कटिक सर्कल कहाँ पर होगा, 66 डिग्री 30 मिनट पर जो नॉर्थ ऑफ द इक्वेटर होगा ये आपका आर्कटिक होगा, और अंटार्कटिक जो 66 degree 30 minute south hemisphere पर होगा, साउथ ऑफ द इक्वेटर है ना, ये आपका अंटार्कटिक होगा। क्लियर। अब देखो हीट जोन की हमने बात करेंगे तो हीट जोन में हमने टॉरिड जोन देखा। टॉरिड जोन यानी जो उष्ण कटिबंध है, उष्ण कटिबंध मतलब जहां पर ज्यादा ऊष्मा प्राप्त हो रही है, ज्यादा टेम्परेचर है, वह उष्ण है, टॉरिड जोन है। The mid day sun is exactly overhead that the least of once a year. बस यही लाइन जो है यूपीएससी ने पूछी हुई थी। ठीक है, यही लाइन यूपीएससी ने पूछी हुई थी, लिख दूं मैं यहाँ पे, यूपीएससी ने पूछी थी। ठीक है, on all latitude in between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. This area therefore receive the maximum heat, maximum heat जो है इस एरिया को प्राप्त होती है, मिलती है। ये टॉरिड था। टेम्परेट की और बात कर लेते हैं, आपका जो शीतोष्ण कटिबंध है, शीतोष्ण अगर आप हिंदी वर्ड देखें जो शीत भी है उष्ण भी है, जो कोल्ड भी है और जो हॉट भी है, ठीक है, इस तरीके से हम इसको टेम्परेट कह देते हैं। The midday sun never shine overhead any latitude beyond the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. The angle of uh, the angle of the sun rays goes on decreasing toward the pole. ठीक है, so as such the area bounded of the Tropic of Cancer and the Arctic Circle, Tropic of Cancer से लेके Arctic Circle northern hemisphere में और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से लेके अंटार्कटिक सर्कल साउदर्न हेमिस्फीयर में, तो यहाँ पर जो टेम्परेचर है कैसे रहता है, मॉडरेट रहता है, मॉडरेट, इसलिए हम इसको टेम्परेट कह देते हैं, समझे। These are called temperate zone. Longitudes की हमने बात की, meridian of the longitude are drawn from the north pole to south, है ना, तो यहाँ पर दक्षिणी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को हमने कहा Longitudes, देशांतर। Right angles to the equator. The distance between the meridian of a longitude are measured in degree. Each degree is further divided into minute and minute divided into, into second. तो हर जो डिग्री है, जैसे कि हमने कहा 360 डिग्री, तो यहाँ पर हर एक जो डिग्री है उसको किस में डिवाइड किया, मिनट में, और मिनट को किसमें डिवाइड किया, सेकेंड में, है ना। Prime meridian is an imaginary line, कहीं पर खिंची हुई नहीं है, बट अगर हम प्रधान मध्यांतर की बात करें, प्रधान देशा, देशांतर की बात करें, तो प्राइम मेरिडियन जो लाइन है इमेजनरी है, जो कि ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी के पास है, ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी के पास है लंदन इंग्लैंड में, ठीक है। The prime meridian divide earth into the eastern hemisphere and western hemisphere, and the prime meridian is at 0 degree longitude. 0 degree longitude है। Longitude of the place is followed by the letter of E and east and W for west, है ना। तो यहाँ पर क्या कहा कि अगर हमें जो है इस लाइन के ईस्ट जाना हो तो हम उसे ईस्ट Latitude कहेंगे, वेस्ट जाना हो तो वेस्ट Latitude कहेंगे। और अगर 15 डिग्री ईस्ट आए हैं तब एक घंटा आप क्या करोगे, प्लस करोगे कि माइनस करोगे, जोड़ लोगे, है ना। क्यों? क्योंकि जो पृथ्वी है वह कैसे घूमती है, वेस्ट टू ईस्ट, और 15 डिग्री अगर वेस्ट जाओगे तब आप एक घंटा कम कर लोगे, ठीक है। चलिए, और यह स्टैंडर्ड टाइम हमने देख लिया। ये सारी बातें हम आगे करेंगे, इसलिए यहाँ नहीं बता रही हूँ कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ से गुजर रहा है कहाँ नहीं। ज़्यादा उत्सुकता हो, ज़्यादा जिज्ञासा हो तो एक बार पढ़ लीजिएगा। चलिए, सो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। आई होप आपको चीज़ें समझ आ रही होंगी, है ना। तो क्लास सिक्स का पहले हम Geography कवर करेंगे, उसके बाद हम क्लास सेवन का पॉलिटी करेंगे, फिर Geography करेंगे क्लास सेवन का। तो दो से तीन सब्जेक्ट पढ़ो। स्ट्रैटेजी कभी कभी चेंज भी करनी चाहिए, ज़रूरी तो नहीं कि हम एक ही से, एक जैसी ही स्ट्रैटेजी अपनाएं। चलिए, so thank you, thank you so much. मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में।